दोस्तों, जब भी मैं अपने होल्डिंग के किसी शेयर को सेल करने जाता हूं तो T-PiN और ओटीपी से वेरीफाई करने के लिए बोला जाता है, जिसके कारण मेरा माथा खनक जाता है। कई बार तो ऐसा होता है कि इस वेरिफिकेशन के कारण ही लॉस हो जाता है। जाहिर सी बात है, ऐसा आपके साथ भी होता होगा। तो आज मैं आपको एक ऐसा trick बताने वाला हूं जिसका यूज करके आप हमेशा के लिए अपने T-PiN verification से छुटकारा पा जाएंगे। T-PiN क्या है? तो डिलीवरी के किसी भी शेयर को बेचने के लिए T-PiN की आवश्यकता होती है, जो कि सिक्स डिजिट का एक सिक्योरिटी कोड होता है। जब भी हम Demat Account ओपन करते हैं तो T-PiN हमें CDSL के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, जो कि नब्बे दिनों के लिए वैलिड रहता है। T-PiN को आप कभी भी जनरेट या फिर चेंज कर सकते हैं। तो जान लीजिए अब T-PiN की क्या फ़ायदे हैं। आपकी मर्जी के बिना आपका ब्रोकर आपके Demat Account से अब कोई भी शेयर सेल नहीं कर सकता है। पहले क्या होता था कि Demat Account से आपका ब्रोकर आपके मर्जी के बिना भी शेयर को सेल कर देते थे, जिसे रोकने के लिए T-PiN लागू किया गया। हालांकि T-PiN सिक्योरिटी के कुछ नुकसान भी हैं, जैसे कि होल्डिंग के किसी भी शेयर को सेल करने से पहले आपको T-PiN और ओटीपी से वेरीफाई करना होता है। इसके कारण टाइम पर शेयर सेल नहीं हो पाता और कई बार लॉस हो जाता है इस प्रक्रिया के कारण। T-PiN का वेरिफिकेशन एक दिन के लिए ही वैलिड होता है, यानी कि जिस दिन भी आपको अपने होल्डिंग से कोई भी शेयर सेल करने होंगे उस दिन आपको सबसे पहले T-PiN और ओटीपी से वेरीफाई करना होगा। तो चलिए जान लेते हैं कि T-PiN से हमेशा के लिए छुटकारा कैसे पाएँ। ये प्रोसेस हर एक ब्रोकर में अलग-अलग हो सकता है। आज हम आपको एंजल वन ब्रोकिंग में T-PiN से छुटकारा पाने के लिए टिप्स बता रहे हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने ईमेल को ओपन कर लेंगे और जिस भी ईमेल या जीमेल से आपका जो Demat Account है उसी ईमेल या जीमेल से एक मेल ड्रॉप करना है। Support at the rate angel broking dot com इस ईमेल एड्रेस पे आपको मेल सेंड करना है। इसमें आप सब्जेक्ट में डिश बुक डालेंगे और मैसेज बॉडी में अपना क्लाइंट आईडी और मोबाइल नंबर डाल के डिश बुक के लिए रिक्वेस्ट करना है और आपको ये मेल सेंड कर देने हैं। मेल का रिप्लाई आने तक आपको इंतज़ार करना है। नॉर्मली 24 आवर के अंदर आपको एंजल सपोर्ट टीम से रिप्लाई मिल जाता है। तो आपको ईमेल आ जाएगा और इसमें बताया जाएगा कि आपका जो डिश बुक है वो आपके एड्रेस पे सेंड कर दिया जा रहा है, जो कि आपको नॉर्मली पाँच से छः दिनों के अंदर मिल जाएंगे।
याद रखें, ये डिस्क बुक आपके उस एड्रेस पे आएगा जो आपने Demat Account ओपनिंग के टाइम में दिया होगा या फिर केवाईसी कराने के टाइम में आधार कार्ड के अनुसार से दिया होगा। तो डिस्क बुक का फॉर्म या पावर ऑफ अटॉर्नी का फॉर्म का सैंपल आपके सामने है। यहाँ पे आपको इसे पूरा पढ़ के इसे फॉर्म को फिलअप करना है और इस दिए हुए एड्रेस पे आपको सेंड कर देने हैं। एड्रेस नीचे भी शो हो रहे हैं और हाईलाइट हमने यहाँ पे साइड में भी कर दिया है। यहाँ पे पूरा इसको पढ़ लेंगे। क्लाइंट आईडी और बीओ आईडी यहाँ पे माँगता है, अपना नाम डालिएगा, सिग्नेचर कीजिएगा और नीचे में देख रहे हैं फर्स्ट होल्डर यानी कि आपका अपना सिग्नेचर करेंगे और सिग्नेचर एक विटनेस का भी लगेगा तो किसी और से आप सिग्नेचर करा देंगे, उसका नाम नीचे में डाल देंगे, एड्रेस नीचे में डाल देंगे और देखिए ऑथोराइज सिग्नेचर में आपको उस विटनेस का ऑथोराइज कर देने हैं, डेट डाल देने हैं। और ये तो इस फॉर्म को पूरी तरह से भरने के बाद आप इस एड्रेस पे इसे सेंड कर देंगे स्पीड पोस्ट या फिर नॉर्मल पोस्ट के द्वारा। ये पाँच से छः दिनों में आपके ब्रोकर के पास पहुंच जाता है और इसके बाद आपका केवाईसी अपडेट हो जाएगा, जिसमें पावर ऑफ अटॉर्नी का फॉर्म अपडेट होगा, जिसका नोटिफिकेशन आपको ईमेल के द्वारा भी मिल जाएगा। और ये अपडेट होने के बाद आपको T-PiN से वेरीफाई करने की ज़रूरत अब नहीं रहेगी, यानी कि आपको T-PiN से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। अगर आपका Demat Account किसी अन्य ब्रोकर के पास में है, जैसे कि ग्रो, जीरोधा, अपस्टॉक या फिर अन्य में, तब भी आप अपने पावर ऑफ अटॉर्नी का फॉर्म फिलअप करके T-PiN से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। अगर आपको किसी अन्य ब्रोकर के ऊपर पार्टिकुलर वीडियो चाहिए T-PiN से छुटकारा पाने के लिए तो कमेंट करें, कोशिश करूंगा आपके ब्रोकर के ऊपर भी वीडियो जल्द से जल्द लाने का। धन्यवाद।